दोस्तों, पिछले वीडियो के आखिर में मैंने आपको ये दो शब्द दिखाते हुए पूछा था कि इनमें से कौन सा वर्ड है जिसका अर्थ होता है डराना या धमकाना। चलिए मैं इसमें एक वर्ड और जोड़ देता हूँ, इंटीमेट। इनके सामने इनके मीनिंग्स भी लिख देता हूँ, लेकिन गलत ऑर्डर में। कुछ समझ में आ रहा है आपको कौन सा मीनिंग किसका है? कोई बात नहीं, चलिए समझते हैं। जिस वर्ड का मतलब होता है डराना या धमकाना, वो है इंटिमिडेट। जैसे डू नॉट इंटिमिडेट हर, यानी उसे डराओ मत। इमिटेट का मतलब होता है किसी की नकल करना, जैसे Anil tries to imitate his brother, Anil अपने भाई की नकल करने की कोशिश करता है। और इंटीमेट का मतलब होता है सूचित करना, जैसे I will intimate you by email, मैं आपको ईमेल द्वारा सूचित करूंगा। अब ये जो बचा रह गया, ये किसका मीनिंग है? जी हाँ, इंटीमेट का एक मतलब ये भी होता है नज़दीकी या फिर करीबी। जैसे किसी पति और पत्नी के रिश्ते के लिए कहा जा सकता है कि वो एक बहुत ही करीबी, बहुत ही नज़दीकी रिश्ता होता है, एक इंटीमेट रिलेशनशिप होता है। दोस्तों, पिछले वीडियो में भी हमने ऐसे बहुत सारे कन्फ्यूजन्स दूर किए थे, अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब ये जो वर्ड्स आप देख रहे हैं ये वो हैं जिन्हें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, जब आप हमारे वीडियोस को लाइक करके या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देते हैं तो हमें भी बहुत प्रोत्साहन मिलता है अगले वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए इसी हौसले और प्यार के साथ शुरू करते हैं ये वीडियो इन दो शब्दों के साथ, एडवाइस और एडवाइज। दोनों के उच्चारण में बस जरा सा अंतर है। इसके अंत में सा का साउंड आता है, एडवाइस, और इसके अंत में जा का साउंड आता है, एडवाइज। एडवाइस का मतलब होता है सलाह या मशवरा, जैसे लिसन टू हिज एडवाइस, उसकी सलाह सुनो। और एडवाइज मतलब होता है सलाह देना या मशवरा देना, जैसे आई कैन एडवाइज यू, मैं तुम्हें सलाह दे सकता हूं। क्लियर? लेते हैं अगले दो शब्द, इफेक्ट और अफेक्ट। इन दोनों के उच्चारण में क्या अंतर है? इसकी शुरुआत में ई का साउंड आता है और इसकी शुरुआत में अ का साउंड आता है। इफेक्ट का अर्थ होता है प्रभाव या असर, जैसे dry soil is the effect of harsh sunlight, सूखी मिट्टी कड़ी धूप का प्रभाव है। अफेक्ट का अर्थ होता है प्रभावित करना, जैसे smoking can badly affect your health, धूम्रपान आपके स्वास्थ्य को बुरी तरह प्रभावित कर सकता है। लेते हैं अगले दो शब्द, एक्सेप्ट और एक्सेप्ट। दोनों का उच्चारण लगभग एक जैसा ही है, असली अंतर है इनके मीनिंग में। एक्सेप्ट का अर्थ होता है स्वीकार करना या मानना, जैसे I will accept the offer if it is good, प्रस्ताव अच्छा होगा तो मैं स्वीकार कर लूंगा।
Except का अर्थ होता है के अलावा, जैसे I like all vegetables except carrots. गाजर के अलावा मुझे सभी सब्ज़ियाँ पसंद हैं। गाजर के अलावा मतलब एक्सेप्ट कैरेट्स। ठीक है, लेते हैं अगले दो शब्द, डिजर्ट और डेजर्ट। इसमें ये जो एस वाला लेटर है ये डबल है, यानी दो हैं, और इसमें एक ही है। ज़्यादातर रेस्टोरेंट्स के मेन्यू में आपने देखा होगा कि स्टार्टर्स और मेन कोर्स के बाद आखिर में एक सेक्शन होता है जिसके ऊपर लिखा होता है डिजर्ट्स। तो भोजन के बाद खाई जाने वाली कोई भी मीठी चीज़, चाहे वो आइसक्रीम हो, मिठाई हो या कोई पेस्ट्री हो, उसे कहा जाता है डिजर्ट। ध्यान रहे इसमें डबल एस होता है। और डेजर्ट का मतलब क्या होता है? रेगिस्तान। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्रेक और ब्रेक एक ही उच्चारण है। इस वाले ब्रेक का अर्थ होता है तोड़ना, जैसे he can break this box with a punch. वो इस डब्बे को मुक्के से तोड़ सकता है। पंच मतलब मुक्का। इस ब्रेक का एक मतलब और भी होता है, अंतराल। जैसे कोई खिलाड़ी खेलते खेलते थक जाए या फिर आप पढ़ते पढ़ते थक जाएँ, तो आप क्या करेंगे? एक ब्रेक लेंगे ना, वही वाला ब्रेक। अब ये वाला ब्रेक वो ब्रेक होता है जो आप गाड़ी चलाते वक्त गाड़ी रोकने या उसकी गति धीमी करने के लिए लगाते हैं। जैसे push the brake to stop the car, car रोकने के लिए ब्रेक दबाएँ। ठीक है, लेते हैं अगले दो शब्द, पीस और पीस। इस वाले पीस का अर्थ होता है टुकड़ा, जैसे cut this cloth into five pieces, इस कपड़े को पाँच टुकड़ों में काट लो। और इस वाले पीस का मतलब होता है शांति या अमन, जैसे now there is peace between these two countries, अब इन दोनों देशों के बीच शांति है या अमन है। ठीक है, अगले दो शब्द लेते हैं, राइट और राइट। इस वाले राइट का अर्थ होता है लिखना, जैसे write an essay on Taj Mahal, Taj Mahal पर एक निबंध लिखो। अब इस वाले राइट के कई मीनिंग्स होते हैं। एक तो होता है सही या उचित, जैसे हर आंसर वॉज राइट, उसका उत्तर सही था। एक अर्थ होता है दाहिना, जैसे I play with my right hand, मैं अपने दाहिने हाथ से खेलता हूँ। एक अर्थ और होता है अधिकार, जैसे education is every child's right, शिक्षा हर बच्चे का अधिकार है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फ्लावर और फ्लावर, उच्चारण एक सा ही है। इस वाले फ्लावर का अर्थ होता है फूल और इस वाले फ्लावर का अर्थ होता है आटा। बहुत लोग इसे गलती से फ्लोर बोल देते हैं, लेकिन सही उच्चारण क्या है? फ्लावर। ठीक है, लेते हैं अगले दो शब्द, स्टील और स्टील।
इस वाले स्टील का अर्थ होता है इस्पात, जिससे बर्तन बनते हैं, मशीनें बनती हैं, बिल्डिंग में काम आने वाली सरिया बनती है। अब इसे सेंटेंस में यूज़ करके देखें तो this cooker is made of good quality steel. ये कुकर अच्छी गुणवत्ता वाले स्टील से बना है। और इस वाले स्टील का अर्थ क्या होता है? चुराना। जैसे how did he steal her book उसने उसकी किताब कैसे चुराई? ठीक है, लेते हैं अगले दो शब्द, वेट और वेट। इसमें इस वाले वेट का अर्थ होता है इंतज़ार करना या प्रतीक्षा करना। जैसे can you wait for a while क्या तुम थोड़ी देर इंतज़ार कर सकते हो? और इस वाले वेट का अर्थ होता है वज़न या भार। जैसे what is the weight of this bag इस बैग का वज़न कितना है? चलिए आगे बढ़ते हैं, लेते हैं अगले दो शब्द, वेस्ट और वेस्ट। इस वाले वेस्ट का अर्थ होता है बर्बाद करना। जैसे don't waste time on video games video game पर समय बर्बाद मत करो। इसका एक मतलब और भी होता है, कचरा या रद्दी। जैसे this area is full of plastic waste ये इलाका प्लास्टिक के कचरे से भरा पड़ा है। और इस वाले वेस्ट का अर्थ होता है कमर, यानी जहाँ पर बेल्ट बांधी जाती है ना, वो जगह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक्सेस और एक्सेस। उच्चारण में जरा सा अंतर होता है। इसे कहते हैं एक्सेस और इसे कहते हैं एक्सेस। एक्सेस का अर्थ होता है पहुँच। जैसे can we access the roof by stairs क्या हम सीढ़ियों से छत तक पहुँच सकते हैं? एक्सेस का अर्थ होता है अतिरिक्त, यानी जब कोई चीज़ ज़रूरत से थोड़ी ज़्यादा हो जाए, जैसे there is an excess of water in this river इस नदी में अतिरिक्त पानी है। ठीक है, लेते हैं अगले दो शब्द, सोल और सोल। इस वाले सोल का अर्थ होता है पैर का तलवा या फिर जूते का तलवा। जूते खरीदते वक्त हम देखते हैं ना, किसी जूते का सोल मोटा होता है, किसी का पतला होता है है ना? अब इस वाले सोल का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है आत्मा या प्राण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नीड और नीड। अगर आपको अंग्रेज़ी में कहना हो कि मुझे आटा गूंधना आता है तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे I know how to knead the dough. जी हाँ, गूंधने को अंग्रेज़ी में कहते हैं नीड। इसकी शुरुआत तो के से होती है, लेकिन इसमें के साइलेंट होता है। नीड का अर्थ तो आपको पता ही होगा, ज़रूरत या आवश्यकता। जैसे I need some fresh air, मुझे थोड़ी ताज़ी हवा की ज़रूरत है। और मुझे वाकई कुछ ताज़ी हवा की ज़रूरत है। तो इस वीडियो को हमें यहीं रोकना पड़ेगा। इस टॉपिक पर हम ऑलरेडी दो वीडियोस बना चुके हैं, लेकिन अभी भी कई शब्द रह गए हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसी टॉपिक पर हम एक वीडियो और बनाएँ तो कमेंट्स में हमें बताइए। आप कहेंगे तो हम ज़रूर बनाएँगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।